Hello Friends, आज मैं इस वीडियो के थूँ आपको CA Intergroup 1 Corporate and Other Laws Subject के exam वाले दिन आपको क्या-क्या पढ़ना है और उसके लिए आपकी क्या-क्या strategy होनी चाहिए इसके बारे में guide करूँगा तो सबसे पहले आपको अपना schedule बनाना है और उसके according ही work करना है क्योंकि आपको अपने exam center में भी timely पहुँचना है सबसे पहले अपने notes को quickly revise करें और यहाँ पर बहुत से बच्चे mistake करते हैं कि वो नए topics को pick करते हैं या जो उन्हें कम पढ़े हुए हैं तो मैं आपसे request करूँगा कि please ऐसे topics को उस दिन नाच हुएं सिर्फ आप उन्ही topics को revise करें जो आप already पढ़ चुके हैं तो please किसी भी नए topic को उस दिन नाच हुएं या अगर आपका पिछले दिन कोई topic रह गया था revision के लिए तो सिर्फ उसको ही revise करें और अपने उपर पूरा confidence रखें कि आप easily आज के paper में अच्छे marks achieve कर सकते हैं तो बचो आपको इन सारी ही बातों का ध्यान रखना है सबसे पहले अपने schedule बनाएं दूसरा अपने notes को quickly revise करें नए topic को ना चुएं और जो भी आपका revision के लिए part थोड़ा सा रहता है तो उसी को ही revise करें team grooming education academy की तरफ से सबी students को best of luck safe रहें अपना ध्यान रखें thank you for watching this video once again best of luck जैश्री स्याम